फास जॉब एलर्ट को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि पाय सबसे ते जॉब एलर्ट दिए हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं फास जॉब एलर्ट CISF यानि की Central Industrial Security Force Head Constable Ministerial Pat के लिए Application Form की Notification जारी कर दिया है आईए अब Important Dates के बारे में जान लेते हैं Application Start होगा 21.1.2019 से आप Online आवेदन कर पाएंगे आवेदन करने की अंतिम टीथी जो है 20.2.2019 से आप साम 5 बज़े तक अपलाइक कर सकते हैं आखरी टीथी है SBHRN के मायम से पेमेंट करने का 22.2.2019 आईए अब Application Fee के बारे में जान लेते हैं General OBC Candidate के लिए 100 रुपए हैं SCST या Women Candidate के लिए कोई Application Fee नहीं है आप Application Fee पेमेंट कर सकते हैं भाया डेविट कार्ड, क्रेइट कार्ड, नेट बैंकिंग या SVI चलान के माधियम से आईए अब Age Limitation के बारे में जान लेते हैं Age as on 22-2019, Minimum Age 18 साल है, Maximum Age 25 साल है Total Part 429 है, आईए अब Educational Qualification के बारे में जान लेते हैं इसके लिए 10 प्लस 2 या Intermediate या Equivalent किसी भी Recognized Board या University से पास होना चाहिए साथ साथ में Skill Test, Norms on Computer, इसके लिए English Typing 35 Watt per Minute का होना चाहिए, कंप्यूटर पे या Hindi Typing होना चाहिए, 30 Watt per Minute का इसके लिए 10 मिनट टाइम मिलेगा आईए अब Vacancy Details के बारे में जान लेते हैं पद का नाम Direct Mail है, General के लिए 167 पद है OBC के लिए 88 पद है SC के लिए 49 पद है ST के लिए 24 पद है कुल 328 है Direct Female Candidate के लिए General के लिए 20 पद है OBC के लिए 9 पद है SC के लिए 5 पद है ST के लिए 2 पद है कुल 37 पद है LDCE General के लिए 34 पद है OBC के लिए 17 पद है SC के लिए 9 पद है ST के लिए 4 पद है ád कुल चौॉट पद है आई है अब फिजिकलस पेंडर्ड के बारे में जान लेते हैं दाउन मेल के लिए हाइट स्ट कंडिरेट के लिए एक सो बास्ट समलोग पांच सेंटीमेटर होना चाहिए अधर कंडिरेट के लिए एक सो पैंसट सेंटीमेटर है मेल कंडिरेट के लिए चेस्ट, स्ट के लिए 76-81 सेंटीमेटर होना चाहिए अधर कंडिरेट के लिए 77-82 सेंटीमेटर फीमेल कंडिरेट के लिए हाइट, स्ट कंडिरेट के लिए 150 सेंटीमेटर है और अधर कंडिरेट के लिए 155 सेंटीमेटर है आईए अब selection process के बारे में जान लेते हैं selection process जो होगा तीन stage में होगा पहरे stage में PST यानि की physical standard test और documentation दूसरे stage में OMR या computer based written examination होगा जो की question paper हिंदी और English में होगा किसरा जो होगा skill test जो होगा skill test यानि की type writing test होगा यहां आप देख सकते हैं official notification जारी कर दिया गया है यहां आपको पूरी detail मिल जागा इस vacancy से related अत्यादिक जानकारी के लिए और apply करने के लिए visit कर सकते हैं हमारे website www.fazjobsearcher.com अगर यह video आपको अच्छा लगा है तो like करे, share करे और आने वाले job alert के लिए वेरे channel को subscribe करना ना भूले thank you for watching